जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में 6 सितंबर को हुए छात्र संघ चुनाव के नतीजों का इंतजार आखिरकार खत्म हो गया है, क्योंकि एक दिन पहले दिल्ली हाई कोर्ट से अनुमति मिलने के बाद विश्वविद्यालय ने देर शाम परिणाम घोषित कर दिए हैं, जिसमें लेफ्ट ने परचम लहराया है। तो किसे मिले किस सीट पर जीत और कौन रहा दूसरे स्थान पर, आइए देखते हैं। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में छात्र संघ चुनाव के नतीजे घोषित हो गए हैं और हर बार की तरह इस बार भी लेफ्ट का परचम लहराया है। सभी चारों सीटों पर लेफ्ट से जुड़े अलग अलग दलों के उम्मीदवारों ने बाजी मारी। नतीजों के मुताबिक एसएफआई के आइशी घोष ने 2313 मतों के साथ अध्यक्ष पद पर कब्जा किया। आइशी ने एबीवीपी के मनीष जांगीड़ को एक वोटों के अंतर से हराया है। इसी तरह डीएसएफ के साकेत मूल उपाध्यक्ष पद पर विजयी हुए हैं, उन्हें तीन हज़ार तीन सौ पैंसठ वोट मिले हैं। AISA के सतीश चंद्र यादव महासचिव पद पर 2518 मतों से विजयी हुए हैं। एआईएसएफ के मोहम्मद दानिश तीन हज़ार दो सौ पचानवे वोट पाकर संयुक्त सचिव के पद पर काबिज हुए हैं। आपको बता दें कि छात्र संघ चुनाव में All India Student Association, Student Federation of India, Democratic Students Federation और ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन ने एक साथ मिलकर चुनाव लड़ा था, जिसे जीत हासिल हुई है। वहीं एबीवीपी सभी चारों पदों पर दूसरे स्थान पर रहा है, जबकि कांग्रेस कहीं भी नहीं है। गौरतलब है कि छह सितंबर को हुए छात्र संघ चुनाव में चार सीटों के लिए चौदह उम्मीदवार मैदान में उतरे थे, जिसके नतीजे पहले तो आठ सितंबर को घोषित होने थे, मगर उससे पहले ही दिल्ली उच्च न्यायालय ने परिणामों पर रोक लगा दी, क्योंकि JNU के विद्यार्थी अंशुमान दुबे और अमित कुमार द्विवेदी ने अदालत में याचिका दायर कर शिकायत की थी कि विश्वविद्यालय की चुनाव समिति ने काउंसलर सीटों की संख्या 55 से घटाकर 46 कर दी है और साथ ही लिंगदोह समिति की सिफारिशों का उल्लंघन किया गया है, जिसके बाद कोर्ट ने चुनाव समिति से इस पर जवाब मांगा। कमेटी के जवाब दाखिल करने के बाद मंगलवार को ही कोर्ट ने परिणामों पर लगी रोक हटा दी, जिसके बाद लेफ्ट खेमे में खुशी की लहर है। DB Live ki report.